प्यार एक इतना खुबसूरत सा एहसास कि जब ये एहसास किसी को हो जाता है तो वो ना समाच की परवा करता है ना उम्र की परवा करता है और ना हिद्धर्म की परवा करता है ये इतना खुबसूरत सा एहसास है कि जब जब जिसे हो जाता है वो शक्त सिर्फ और सिर्फ अपने प्यार का होकर रहता है ये प्यार है ही इतना खुबसूरत कि आपको जब प्यार हो जाता है तो आप उसकी उम्र नहीं देखते कि कुछ ऐसी ही प्यार की लीन में बॉलेवुड इंडॉस्ट्री के तमाम आक्टरस रही तमाम हसीनाएं रही जिन्होंने अपने से बड़े शक्स के आक्टर के साथ रोमांस किया और अब शाधी भी कर ली है कुछ आक्टरस ने अपने से छोटे उमर के आक्टर से प्यार किया और शाधी की तो आज हम ऐसी ही कुछ हसीनाओं के बारे में आपको बताएंगे जिनकी शाधी के इतने लंबे वक्त के बाद भी आज तक फान से ये बात चुपी हुई थी नमस्कार आप सभी देख रहे हैं नेक्साइन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ नैंसी बॉलिवोड इंडस्ट्री में यू तो तमाम अक्टर और अक्टरस हैं कि जिनें आपस में महबबत हो जाती है और फिर ये महबबत शाधी में तबदील हो जाती है मगर अगर हम इनकी उम्र की बात करें तो इनकी उम्र में काफी फासला होता है प्यांका चोपड़ा और निक्चाइनस काकर हम जिकर करें तो ग्यारा साल का दस से ग्यारा साल का जो फासला बताया जाता है वो कोई छोटा फासला नहीं है अब हम जिस हसीना का यहाँ पर जिकर कर रहे हैं यो तो हम तमाम हसीनाओं के आगे आपको बताएंगे ना यहाँ पर हम जिसमें हसीना का जिकर कर रहे हैं वो हसीना कोई और नहीं बलकि एश्वर्या राय बच्चन है एश्वरिया राय बच्चन को प्यार हुआ अभिशेक से और वो बच्चन परिवार की बहु बन गई मगर शादी के सालों बात एक ऐसा राज इन दोनों कपल के बीच का अब सामने आया है जो यकीनन बच्चन परिवार भी जानके हैरान हो जाएगा तो चलिए दिखाते हैं कि ऐसी कौन कौन सी हसीनाई है और इश्वरिया अभिशेक की जिन्दगी का ये कौन सा बड़ा राज है जिसे अब तक फैंस नहीं जानते थे भी जान फिर टाने जानके हैं सब्सक्तूर इसक्राइब्स की जाएब्स की जाएब्स का बड़ा गड़ेश्यों में बड़ाजब्स नहीं जाएब्स की जानके हैं प्यार दिवाना होता है, मसताना होता है यकीनन है, बॉलिवड इंडस्ट्री में प्यार दिवाना है और प्यार मसताना है यो तो प्यार बेहती खुबसूरत सा हैसास है और ये प्यार जब भी जिसे भी हो जाता है, वो शक्स उम्र को भूल जाता है कहा जाता है कि प्यार में उम्र माइने नहीं रखती बॉलिवट के कुछ सितारों को देखा जाए तो ये बात बिल्कुल सच है इन सितारों ने उम्र को परे रख कर एक दूसरे के साथ साथ जन जीने का वादा किया आज हम कुछ ऐसी ही अभिनेत्यों के बारे में जिकर करेंगे जो अपने पतियों से चोटी भी है और काफी बड़ी भी सबसे पहली जोडी जो है अभिशेक बच्चन और इश्वर्या राय बच्चन की है अभिशेक और इश्वर्या राय बच्चन की शादी 20 अप्रेल 2007 को हुई बॉलिवुड के ये जोडी सबसे ज़ादा लोक प्रिये है दोनों की एक बेटी अराध्या है एक इंटर्व्यू में अभिशेक ने बताया था कि टॉरेंटो में जन्वरी 2007 में फिल्म गुरु के प्रीमियम के बाद होटल की बालकनी में उन्होंने एश्वर्या को प्रपोस किया था वैसे आपको बता दे कि अभिशेक उमर में एश्वर्या से 2 साल छोटे है जी हाँ यकीनन ही आपको ये जान के हैरानी हो रही होगी कि अपने से दो साल छोटे आक्टर के प्यार में जब इश्वरया पड़ गई थी तो उन्होंने ना तो समाच की परवा की और ना ही लोग उन्हें क्या कहेंगे इसके बारे में सोचा सालों बाद जिस तरीके से इनकी उम्र का जो यहाँ पर खुलासा हो रहा है उसे यकीनन इस तरीके से पब्लिकली देखकर बच्चन परिवार हिरान जरूर होगा क्योंकि बच्चन परिवार भी हर वक्त इन चीजों को छुपाता दिखाई दिया है चलिए नजर डाल दे हैं अब एक अगली जोडी पर जो है प्रिती जिंटा और उनके पती जैन गुन्यव की प्रिती जिंटा ने साल 2016 में अमेरिकन निवासी जैन से शादी की आपका बता दे कि प्रिती और जैन की उमर में 10 साल कांतर है प्रीती के पती उनसे 10 साल छोटे हैं प्रीती और जैन की मुलाकात अमेरिका में हुई थी दोनों मिले बातें आगे बड़ी और धीरे धीरे ये दोस्ती फ्यार में तब तीन हो गई अगली जोडी है करन सिंग ग्रोवर और विपाशा बसु की अभिनेता करन सिंग ग्रोवर और विपाशा बसु ने बेंगॉली रिती रिवाद से शादी की करन सिंग ग्रोवर विपाशा से तीन साल छोटे हैं फिल मैलोन के बाद दोनों में प्यार की चर्चाएं खूब सुर प्रियांका चोपड़ा से 1 दिसंबर 2018 में जोतपूर में शादी की। इस कबल की शादी हिंदू और क्रिश्वन रीती रिवात से हुई। आपको बता दे कि प्रियांका चोपड़ा उमर में निक जॉनस से 10 साल बड़ी है। दीरे दीरे दोनों करीब आए और सोहा और कुनाल फैरिस में छोटिया बताते दिखाई दिये। तबी कुनाल ने सोहा को शादी के लिए प्रपोस कर दिया। दोनों की एक प्यारी और छोटी सी बेटी भी है। जिस तरीके से एक आम इंसान एक आम जोड़ी सोचती है उस तरीके से ये बॉलेवुड सतारे तो इन फाक्ट बिलकुल नहीं सोचते। इश्वर्या और अभिशेक का ही ले लीजिए। जिस तरीके से बच्चन परिवार की बहु इश्वर्या राय बच्चन है। तो इश्वर्या अभिशेक से दो साल बड़ी है। मगर जहां पर प्यार है सच्चा वहां पर उम्र भी क्या कर लेगी। ये जोडियां इस चीज की मिसाल बनती दिखाई दी। मुक्जर के सक्टा प्यां पर ठाऊंती बड़ेके लिए। देखा आपने कि आखिरकार जिस रास्त का हम जिकर कर रहे हैं वो इनकी उमर का फासला है कहीं न कहीं एश्वर्या राय बच्चन और अभिशेग बच्चन जो हैं यहाँ पर साफ तोर पर इनकी उमर में काफी जादा फासला है और यह जो फासला है वो कहीं न कहीं साफतोर पर ये झलकाता है कि प्यार सबसे खुबसूरत है, ये जब भी होता है इंसान सिर्फ और सिर्फ अपने प्यार का जाप करता है और कही न कही, ईश्वरे और अभिशेक का धिकर करे, प्यान का निक का धिकर करे या फिर बागी हसीनाओं का धिकर करे ये आज भी अपने प्यार को बरकरार रखी हुई है आज भी अपने रिष्टे को ये चला रही है और हम यहीं चाहते हैं कि इस तरीके से बॉलेवोर्ड इंडॉस्ट्री की ये जो खुबसूरत दीवाई है इश्वरे और अभिशेख है इनका रिष्टा यू ही सदा बना रहे और सदा ही ये जो जोडी है वो सबसे जादा खुबसूरत भी रहे फिलाल आच के उस प्रोक्राम में बत सकता ही पर हाँ आप हमारी चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले